जब भी कोई प्राइवेट जॉब करता है तो जॉब में अक्सर बॉस से बहस होना, कंपनी के साथ किसी बात को लेकर डिस्प्यूट होना, ये चीज़ें होती है। और जब भी कोई डिस्प्यूट होता है तो या तो कंपनी उस एम्प्लॉय को हटा देती है या फिर एम्प्लॉय खुद ही अपना रेजिग्नेशन दे देता है और उसके बाद अपना नया रास्ता चुन लेता है। लेकिन रिसेंटली पच्चीस साल के एक शेफ ने अपने बॉस के साथ और उसकी रेस्टोरेंट के साथ जो कुछ भी किया है उसकी चर्चा सभी तरफ हो रही है। इस शेफ का नाम है टोनी विलियम। टोनी विलियम की उम्र पच्चीस साल है। ये रॉयल विलियम फोर पब के अंदर लंबे समय से शेफ का काम कर रहा था, लेकिन कुछ समय पहले इसकी कंपनी के साथ पेमेंट को लेकर डिस्प्यूट हो गई। इसका कहना था कंपनी को कि इसे जो पेमेंट मिली है वो कम मिली है, वहीं कंपनी का कहना था कि जो पेमेंट मिली है वो सही मिली है। इसी के चलते कंपनी से इसका डिस्प्यूट हो गया और इसने रेजिग्नेशन दे दिया। रेजिग्नेशन देने के बाद इसने कंपनी को एक धमकी दी। इस धमकी ने सभी को हैरान कर दिया। इसने कहा कि मैं आपके पब के रेस्टोरेंट में एक कॉकरोच बम फोड़ने वाला हूं। कंपनी ने इस धमकी को इजीली लिया, सोचा नहीं कि ये वाकई में ऐसा करेगा। लेकिन इस धमकी के दो ही दिनों बाद टोनी विलियम पब में जाता है, पब के रेस्टोरेंट में जाता है और रेस्टोरेंट में जाकर बहुत सारे कॉकरोचेस छोड़ देता है, जिससे पूरा पब अस्त व्यस्त हो जाता है और तुरंत पेस्ट कंट्रोल वालों को बुलाना पड़ता है, पब को बंद करना पड़ता है और सारी क्लीनिंग करनी पड़ती है। टोनी पर उसकी कंपनी ने एक्शन लिया और ये मामला कोर्ट तक पहुंचा, जिसके बाद टोनी ने कहा कि वो अपनी कंपनी से बदला लेना चाहता था, इसीलिए उसने ऐसा किया। उसने रेस्टोरेंट के किचन के अंदर बहुत सारे कॉकरोचेस छोड़ दे ताकि उन लोगों का नुकसान हो। कंपनी का कहना है कि टोनी की इस हरकत से उनका इक्कीस हजार पाउंड का नुकसान हुआ है और इसके तहत अब टोनी को ना सिर्फ फाइन भरना चाहिए बल्कि उसे सज़ा भी मिलनी चाहिए। कोर्ट ने टोनी को सत्रह महीने की सज़ा दी है और उसके ऊपर भारी पेनल्टी भी इम्पोज की है। लेकिन जिस किसी ने ये बात सुनी वो हैरान रह गया कि क्या इस तरीके से भी कोई बदला लेता है। कहा जाता है कि जिन कॉकरोचेस को टोनी ने छोड़ा ये वो कॉकरोचेस हैं जो स्नेक्स को खिलाए जाते हैं और इन कॉकरोचेस से रेस्टोरेंट में काम करने वाले एम्प्लॉयज़ और जितने भी बच्चे और जो भी लोग थे वो सभी डर गए और रेस्टोरेंट को क्लीन करने में कई दिन लग गए, इन कॉकरोचेस को हटाने में कई दिन लग गए।